हेलो दोस्तों, आप सभी का आरबी क्लासेज में स्वागत है। Class 10th electricity important MCQ question. आज हम जो है क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं regarding board important MCQ question. So हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, a battery of 10 volt carries a 20 coulomb of charge through a resistance of 20 ohm, the work done in 10 second is. ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे कि हमें दिया क्या-क्या डेटा है। तो गिवन लिखते वक्त हमें देखना होगा 10 volt that is called B, B दिया हमें 10 वोल्ट एंड 20 कूलाम, कूलाम हमारा क्या होता है Q, so 20,000 coulomb. Then resistance is 20 ohm and time दिया है 10 सेकेंड। हमसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि भाई वर्क डन बताओ, हमारा वर्क डन कितना होगा। तो हम जानते हैं वर्क डन निकालते, निकालने के लिए हम जानते हैं बी बराबर होता है W upon Q. So work done होगा हमारा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो बी इंटू क्यू। तो बी की वैल्यू कितनी दी है हमें क्वेश्चन में 10, एंड क्यू की वैल्यू कितनी दी गई है हमें 20,000 कूलाम। तो 2 इंटू मैं करना चाहता हूँ ten to power four, so answer that is T into ten to power four and one, so ten to power five. हमारा आंसर आ जाएगा डब्ल्यू का two into ten to power five joule. So answer is B. Next question is 2, the image shows a circuit diagram, what is being measured using the volt meter. तो इसमें पूछ रहा है कि इसमें जो वोल्ट मीटर लगा है वो हमें क्या मेजर कर रहा है। तो वोल्ट मीटर हमें मेजर करने के लिए देखें हम, ये तो हमारा इनपुट वोल्टेज है एंड ये क्या हमारा आउटपुट वोल्टेज है भी। तो हम बोलेंगे कि इसमें जो है क्वेश्चन नंबर 2 में option is C is the correct, कि वोल्टेज अक्रॉस दी रजिस्टर हमको फाइंड आउट करके बताता है। सेकंड सिचुएशन इसमें अगर हम ध्यान से देखें, ये दोनों जो रजिस्टर हैं हमारे दोनों किस में जुड़े हुए हैं, सीरीज में। तो सीरीज के लिए हमारे दोनों जो रजिस्टर हुए हैं उनमें वोल्टेज अलग-अलग होता है, इसमें बी वन मान लो, इसमें बी टू। बट सीरीज के लिए एक कंडीशन है कि आई तो हमारा सेम रहता है बट बी क्या होगा हमारा अलग होता है, डिफर होता है। यही इसी के जस्ट मैं अपोजिट बात करूँ हमारा पैरेलल के लिए, तो पैरेलल में क्या होगा, पैरेलल में हमारा आई डिफरेंट होता है बट वोल्टेज हमारा क्या होगा, सेम होगा। तो हमें ध्यान देना होगा, यहाँ एक पॉइंट है कि सीरीज के लिए आई सेम होता है बट पैरेलल में आई डिफरेंट होता है, पैरेलल में बी सेम होगा लेकिन सीरीज में पोटेंशियल हमारा अलग होता है। So answer is C. Next question is third, The least resistance obtained by using 2 ohm, 4 ohm, 1 ohm and 100 ohm. तो इसमें जो क्वेश्चन पूछा गया है हमारा, ये पूछा गया है कि सबसे कम रेजिस्टेंस मीन्स लीस्ट रेजिस्टेंस हमारा कम निकालना है। तो लीस्ट रेजिस्टेंस जब भी हमें कम निकालना होता है तो लीस्ट रेजिस्टेंस हमारा पैरेलल की सिचुएशन में निकलता है, और मैक्सिमम अगर रेजिस्टेंस चाहिए तो हमें सीरीज में जोड़ देंगे और लीस्ट चाहिए तो हमें पैरेलल में निकालेंगे। तो इन सभी को जब हम पैरेलल में जोड़ेंगे, पैरेलल का फॉर्मूला होता है वन अपॉन are बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three and one upon R four. So हम जब हम इन्हें सॉल्व करेंगे one upon two plus one upon four plus one upon one plus one upon hundred, तो इसकी वैल्यू जो आएगी वो आएगी आर की वैल्यू 1 ओम से क्या आएगी हमारी कम आएगी। सो ऑप्शन थर्ड का C. Next question is fourth, work of 14 joule is done to move 2 coulomb charge between 2 points on a conducting wire. What is the potential difference between 2 points? So again सबसे पहले हम गिवन लिखेंगे। सो वर्क डन कितना दिया है आपका 14 जूल एंड 2 कूलाम, क्यों दिया है 2 कूलाम। हमसे पूछा है वोल्टेज कितना होगा, तो B बराबर हम जानते हैं W अपॉन Q होता है। W की वैल्यू हम जानते हैं 14 है, ये 2 है, 2 से 14 काटेंगे तो कितना आएगा 7 वोल्ट। सो आंसर is fourth का C. Next question is 5, a fuse wire repeatedly gets burnt when used with a good heater, it is advised to use a fuse wire off. अब हमें पूछा जाता है कि फ्यूज वायर होता है, सबसे फर्स्ट वर्ड है फ्यूज वायर क्या है, फ्यूज वायर हम क्यों यूज़ करते हैं। फ्यूज वायर का मतलब है जब किसी वायर से होकर ज़्यादा करंट फ्लो होती है तो वायर हमारा मेल्ट हो सकता है। मेल्ट होने से बचाने के लिए करंट को हम क्या क-, क-, मेल्ट होने से बचाने के लिए, ज़्यादा करंट को ओवरकम करने के लिए हम फ्यूज वायर का यूज करते हैं। सो इन दिस, uh, क्वेश्चन 5 का आंसर is D. हम उसकी रेडियस क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, बढ़ा दें, इसलिए हम किसका फ्यूज वायर का यूज करते हैं। Next question is 6, a circuit has a charge of 2 coulomb moving through it in 3 second, which electrical component in the circuit it present will show the current. अगर हमसे ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है जो करंट को शो करता है, तो वोल्ट मीटर करंट को शो नहीं करता, रियोस्टेट, रियोस्टेट हमारा जो होता है जो हमारा रियोस्टेट होता है, तो रियोस्टेट का मतलब है जिसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या करे, वेरी करे। तो ये हमारा मेनली रेजिस्टेंस के लिए होता है। सो ऑप्शन ए गलत, सी गलत। वोल्ट मीटर वोल्ट को मेजर करता है, रजिस्टर फिर से रेजिस्टेंस आता है, option is B. So answer option answer is B, but हम वैल्यू फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हमें मालूम है एक फार्मूला कि हमें क्यू दिया है टू कूलम एंड टी दिया है थ्री सेकेंड। सो क्यू बराबर होता है हमारा I T, तो आई बराबर हो जाएगा क्यू अपॉन टी। तो क्यू की वैल्यू हमारे पास है टू एंड टी की वैल्यू है तीन। तो जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा zero point seven ampere approximate answer आएगा। Next question is seven, electrical resistivity of a given metallic wire depends upon. ये कह रहा है कि किसी मेटेलिक वायर की जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी होती है वो किस पे डिपेंड करती है। तो इसका एक फार्मूला होता है आर बराबर rho into L by A. So इसमें जो आर है, आर को हम रेजिस्टेंस बोलते हैं, रो को हम क्या बोलते हैं, रेजिस्टिविटी, एल लेंथ, ए इसका एरिया। तो रेजिस्टिविटी हमारी किस पे डिपेंड करती है, तो डिपेंड करती है हमारी nature of the material. Seven का answer is D. Next question is eighth, two devices are connected between two points A, A and B in parallel. The physical quantity that will remain same between the two points. अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि जब, जब हमारी डिवाइस पैरेलल में हो तो पैरेलल में क्या सेम रहता है, आई तो डिफरेंट होता है बट बी क्या होता है, सेम होता है। सो आंसर is B, eight का B. Next question is nine, unit of electric power may also be expressed as. हम पावर की यूनिट को अलग और किस से हम शो कर सकते हैं। पावर का फार्मूला होता है बी आई. बी अगर हम बोलें वोल्ट होता है, आई एम्पियर होता है, तो volt ampere. So option is ninth का ए। एंड इसमें हम अभी और देखना चाहें कि और क्या हो सकता है, तो option A is the correct. अगर हम बात करें कि इसमें जूल पर जूल सेकंड, तो जूल सेकंड तो होता नहीं हमारा इलेक्ट्रिक पावर का, तो answer A is correct. Next question is ten, what is the relationship between resistance and current. हम जानते हैं एक फार्मूला होता है बी बराबर आई अपॉन are, लेकिन उसने पूछा है करंट और रेजिस्टेंस के बीच में एक रिलेशन, तो इसका आंसर देखेंगे कि ये दोनों जो है आपस में कैसे रिलेट है, inversely related to each other.
Next question is eleven. Eleventh में अगर आप देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ में हमसे पूछना चाहता है एक बी आई ग्राफ दिया गया है तो इसमें आर की वैल्यू। तो आर अगर हम ग्राफ से पता करना चाहें तो आर होता हमारा slope of B I graph. जब हम ग्राफ से फाइंड आउट करना चाहते हैं तो हम बी आई ग्राफ का क्या निकाल लें, स्लोप। और स्लोप होता है delta B upon delta I. Delta B means अगर हम लाइन बना दें तो ये होगा हमारा डेल्टा बी पे पाँच, तीन बटे पाँच, या छः बटे दस, या नौ बटे पंद्रह। तीन से काटेंगे दो, सॉरी दो से काटेंगे तीन और ये पाँच। तो आंसर is B, eleventh का answer B. Next question is twelve. A current of 1 ampere is drawn by a filament of an electric bulb. Number of electrons passing through a cross section of the filament in 16 seconds would be roughly. थोड़ा सा इस क्वेश्चन को ध्यान दें, ये क्वेश्चन हमारा इम्पोर्टेंट है, इस तरह से ये क्वेश्चन आ भी सकता है। तो हमें सबसे पहले क्वेश्चन में गिवन लिखना है कि हमें दिया क्या है। गिवन के लिए मैं देखूंगा आई दिया है 1 ampere is drawn by a filament of an electric bulb. Number of electrons passing through a cross section of filament in T दिया है 16 सेकेंड वुड बी रफली। सो हमसे पूछा है number of electron. So we calculate Q. Q बराबर होता है हमारा I T. I one है, टी सोलह है, तो हमारा आंसर आ जाएगा 16 कूलम। बट उसने पूछा है कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो हम जानते हैं क्यू बराबर एन ई। एक फार्मूला और एक लगता तो हम कहते कोई समस्या नहीं है, लेकिन इसने दो फार्मूला इसमें यूज किए हैं, एक क्यू बराबर I T and एक क्यू बराबर एन ई। सो यहाँ से हमें क्या निकालना है, एन, तो एन बराबर होगा क्यू अपॉन ए। तो क्यू की वैल्यू हमारे पास 16, ई हम जानते हैं ई हमारा एक चार्ज है, लेकिन चार्ज किस पे, ऑन the electron. तो एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है उसकी वैल्यू हमारी हमें लर्न करनी है, याद रखनी है। तो पॉइंट हटाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, ये 10 टाइम्स कटेगा और 19 ऊपर जाएगा तो 19 और 10 एक 20 हो जाएगा, तो 10 की पावर 20 is the answer. 12 का answer is A. Next question is 13, how much, how much more heat is produce if the current is double.
इसमें बोला है कि अगर हम हीट कितनी ज़्यादा प्रोड्यूस करें यदि करंट हमारी डबल हो जाए। सो अब हम इसे अगर देखें तो हीट चाहिए तो हीट का फार्मूला होता है हमारा I square R T, I square बराबर आर टी। तो H directly proportional to I square पे डिपेंड करेगा क्योंकि बाकी क्वांटिटी क्या हमारी रिमेन सेम रहेंगी। तो हम लिखेंगे H one upon H two बराबर I one upon I two, दोनों पे क्या आ जाएगा स्क्वायर। आई को अगर हम आई मान लें लेकिन करंट is double तो आई नीचे क्या आ जाएगा टू आई, तो हम आई से आई काट देंगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन फोर। तो फोर आ जाएगा तो फोर का क्या करते हैं हम क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आंसर होगा हमारा जो न्यू हीट करंट है, सॉरी जो न्यू हीट है वो हमारी पुरानी वाली हीट की कितना हो जाएगा फोर टाइम्स। तो आंसर है थर्टीन का C. Next question is fourteen, which of the following represents voltage. तो हम जानते हैं V बराबर फार्मूला होता है W अपॉन Q, या W अपॉन Q का फार्मूला होता है I T. तो W की यूनिट होती है जूल, I की एम्पियर एंड T की सेकंड। तो जूल पर एम्पियर सेकंड या वर्क डन अपॉन I T. तो हम इसमें अगर फार्मूला की जब बात करें तो हमारा फार्मूला फोर्टीन का A, option is A is the correct. Next question is fifteen. अगर हम इस पर ध्यान दें फोर फिफ्टीन पे, a cooler of पंद्रह सौ watt two hundred volt and a fan of five hundred watt and two hundred volt are to be used from a household supply. The rating to fuse to be used in. इसमें हमें देखना होगा कि, कि सॉल्व कैसे करना। सो हम फिफ्टीन में देखेंगे कि P की फिफ्टीन में हमें जो है P दिया गया है पंद्रह सौ वाट दो सौ वोल्ट एक कूलर के लिए। दो डिवाइसेस हैं, एक कूलर एक फ़ैन। तो हम कूलर की करंट निकालें और इसकी करंट निकालें और दोनों को हम जोड़ दें तो हम बता सकते हैं कि हमारी कितनी यूज हुई करंट। तो हम इसका हम जानते हैं एक फार्मूला P बराबर बी आई, सो आई बराबर P upon B। P है हमारे पास फिफ्टीन हंड्रेड एंड B है टू हंड्रेड। जब हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा सेवन पॉइंट फाइव एम्पियर। इधर सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आई बराबर five hundred upon two hundred, तो टू पॉइंट फाइव एम्पियर। जब हम इन दोनों को <clears throat> जोड़ेंगे तो जोड़ने पे हमारा जो नेट करंट है वो आएगा हमारा ten ampere. So fifteen answer is D. Next question is sixteen, The combination of a 2 ohm resistor and 4 ohm resistor offers the least resistance to current in the circuit. हमसे देखें दोबारा से तो इसमें हमसे फिर से पूछा गया लीस्ट, और लीस्ट के लिए अभी हमने बताया था कि लीस्ट का अगर रेजिस्टेंस हमें निकालना है तो हमें उसे या सीरीज में जोड़ें या पैरेलल में। सो आंसर is parallel. तो parallel combination which result net resistance is 1.5। अब हमें इसे निकालना है तो हमें मालूम है जब हमारे पास दो रेजिस्टेंस पैरेलल में जुड़े हों तो हमें उसे कैसे निकालते हैं, तो आर इक्विवेलेंट बराबर होता है, ये अगर आर वन है ये are to है तो इन दोनों का हम क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, इन दोनों को हम जोड़ दें। तो हम देखेंगे एक फोर है एक टू है, two into four upon two plus four, तो एट अपॉन आ जाएगा हमारा सिक्स, जिसे हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आएगा one point five. So question number 16 का answer is D is the correct. Next question is 17। In an electrical circuit, two resistors of 2 ohm and 4 ohm respectively are connected in series to a 6 volt battery. Heat dissipated by 4 ohm resistor in 5 seconds will be. इस क्वेश्चन को अगर हम देखें तो हमारे पास दो रेजिस्टेंस हैं और दोनों किस में जुड़े हुए हैं। हम इसकी एक सर्किट डायग्राम बनाते हैं। तो हमारे पास बैटरी कितनी दी गई है, 6 वोल्ट, एंड इसमें है 2 ओम और ये है 4 ओम। तो हम इसका जब बात करें आर इक्विवेलेंट की तो आर इक्विवेलेंट आएगा 4 और 2, 2 प्लस 4 मीन्स 6 ओम। जब हम करंट निकालेंगे तो करंट होता है बी अपॉन आर, बी हमारे पास 6 है एंड आर इक्विवेलेंट कितना 6 है, तो करंट आ जाएगी हमारी 1 एम्पियर। बट क्वेश्चन पूछा है हीट डिसिपेटेड, मतलब कितनी हीट निकलेगी by the 4 ohm resistance. So हम निकालेंगे एच बराबर आई स्क्वायर आर टी, आई की वैल्यू कितनी 1, आर की वैल्यू 4, टी की वैल्यू 5, तो आंसर इसका आ जाएगा 20 joule. So option is C, 17 का C is the correct answer. Next question is 18। In order to reduce electricity consumption at home, what kind of appliance one purchase? Next question is, अगर हम कोई भी सामान परचेज करते हैं या अप्लायंस परचेज करते हैं तो हमें ध्यान रखना होगा कि हम, हमें क्या करना है, इलेक्ट्रिसिटी को रिड्यूस करना है, तो उसके लिए हमें क्या है, लो पावर का एक अप्लायंस लाना पड़ेगा जिससे कि हमारी इलेक्ट्रिसिटी क्या हो सके, कम से कम खर्च हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if N resistors each of resistance are connected in parallel combination then their equivalent resistance is. So 19 question को अगर हम देखें तो 19 क्वेश्चन पूछा जाता है अक्सर करके मैं एक नॉर्मली पहले बेसिक से एक क्वेश्चन करना चाहता हूँ। मेरे पास दो रेजिस्टेंस है, दोनों रेजिस्टेंस सेम हैं। अगर मैं इसका वन अपॉन are लिखना चाहता हूँ, वन अपॉन आर इक्विवेलेंट, तो one upon R plus one upon R लिखूँगा मैं। तो मैं लिखूँगा जब आर इक्विवेलेंट, तो जब मैं इसका एलसीएम ले लूँगा तो मेरा आएगा आर बाई टू। कितना आएगा? R by two. If यदि हमारे पास एन रेजिस्टेंसेज हों तब आर इक्विवेलेंट कितना आएगा? तो R equivalent R by N. क्यों? जब दो थे तो हमारा टू से डिवाइड हुआ, अगर एन है तो हम एन से डिवाइड देंगे। सो आंसर is nineteen का D. Next question is twenty, which one among a bar of an alloy of mass 2 kg and a 3 kg iron bar of same dimension has greater resistivity? So answer is D, alloy bar, because it has different types of atom. हमारा ये जो एलॉय होता है वो अलग-अलग एटम से मिलकर बना होता है। सो हमारी रेजिस्टिविटी किस में ज़्यादा होगी? एलॉय में। रीजन क्या बताएंगे? रीजन है ये हमारा एलॉय कई डिफरेंट डिफरेंट एटम से मिलकर बना होता है। Next question is twenty one, two resistors connected in series give an equivalent resistance of ten ohm, when connected in parallel gives two point four ohm, then individual resistance is. इस क्वेश्चन को हम कोशिश करेंगे ऑप्शन वाइज सॉल्व करने की। तो नेट अगर सीरीज में है, डायरेक्ट जोड़ने पे हमें कितना आना चाहिए? दस। तो हमने देखा ऑप्शन ए भी दस है, बी भी दस and C, C option is दस एंड डी भी ऑप्शन is दस। सो सी ऑप्शन गलत क्यों? सेवन और फोर होता हमारा इलेवन। बट इस क्वेश्चन में देखेंगे जब पैरेलल करते हैं तो पैरेलल में टू पॉइंट फोर आना चाहिए। तो हम एक करते हैं पैरेलल में, हम बी, बी ऑप्शन लेते हैं, six point six into four upon six plus four, हम करेंगे twenty four by ten. So option is B is the correct. Twenty one का बी डायरेक्ट ऑप्शन से। Next question is twenty two, two bulbs are rated forty watt two twenty volt and sixty watt two twenty volt, the ratio of their resistances will be. अगर इस क्वेश्चन में आप ध्यान से दें तो हमारा वोल्टेज क्या है, दोनों में सेम है, लेकिन पावर क्या है हमारी दोनों में अलग-अलग है। तो हम ऐसा एक रिलेशन ढूंढें जिसमें पी भी हो, बी भी हो एंड are भी हो। तो हम जानते हैं एक रिलेशन पी बराबर B square upon R, but B हमारा सेम है। हम कह सकते हैं कि जो पी है वो डायरेक्टली डिपेंड करेगा हमारा वन अपॉन are पर। सो हम लिख सकते हैं R one upon R two Equal to P two upon P one. तो पी टू अगर देखें सिक्सटी और पी वन कितना फोर्टी, तो ये हमारा आएगा थ्री बाई टू रेशियो। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का answer is D. Next question is twenty three, the image shows a combination. हम बात करते हैं इमेज की, तो इमेज अगर हम देखें तो इमेज को हम जब सॉल्व करें तो अगर हम सीरीज पहचानना चाहते हैं, सीरीज होने के लिए हमारे पास एक सिंगल वायर होना चाहिए। अगर सिंगल वायर है तो हम बोलेंगे सीरीज है, अगर पैरेलल है तो हम बोलेंगे हमारे पास कैसा वायर होना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट डिफर वायर होना चाहिए। सो ध्यान देखें कि ये दोनों वायर हमारे सेम हैं तो ये दोनों सीरीज में हैं, तो सीरीज पे करने पे कितना आएगा सिक्स ओम। इन दोनों को देखें तो ये दोनों हमारे किसमें हैं, पैरेलल में हैं, और पैरेलल में क्या, अगर two ohm three ohm and six ohm तीनों को देखो, एक तार दो तार तीन तार, तो तीनों तार हमारे किसमें अलग अलग हैं, तो ये तीनों ही हमारे किसमें हो जाएंगे, पैरेलल में हो जाएंगे। और पैरेलल को सॉल्व करने के लिए हम जानते हैं कि आर इक्विवेलेंट निकालने के लिए वन अपॉन आर इक्विवेलेंट होगा one upon two plus one upon three plus one upon six. जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पे आएगा तीन दो पाँच और एक छः, मतलब वन ओम। ट्वेंटी थ्री का ऑप्शन है B. Next question is twenty four, if R one, R one and R two be the resistance of the filament of forty watt and sixty watt respectively operating two twenty volt. तो इसमें हमसे सिंपली पूछना चाहता है कि भैया आपके पास पी वन है पी टू है, तो P two greater than P one, that is R two greater than R one, तो ऑप्शन is B. क्यों, अभी हमने देखा था पी जो है डायरेक्टली डिपेंड करता है वन अपॉन are पर। जब वन अपॉन are पर डिपेंड करेगा तो हम बोल सकते हैं सीधा सीधा कि अगर पी टू बड़ा है तो इसका means R one, sorry R one बड़ा होगा किससे, are to से, तो option is B is the correct. Next question is twenty five, an electric toaster has a power rating of two hundred watt. It operates for one hour in the morning and one hour in the evening. How much does it cost to operate the toaster for ten days at rupee five per kilowatt hour? अगर हम किलोवाट आवर की बात करें तो ये हमारा नॉर्मल भाषा में बोलें तो एक यूनिट होती है, तो एक यूनिट के कितने रुपए मिलते हैं हमें, पाँच। हम अब इस क्वेश्चन ने बोला है कि हमारा जो इलेक्ट्रिक टोस्टर है उसकी पावर है टू हंड्रेड वाट और एक घंटे सुबह यूज करते हैं और एक घंटे हम शाम को यूज करते हैं, तो हमारी कितनी करंट या पावर कंज्यूम हुई उसे हम चेक करते हैं। तो हम जब चेक करेंगे तो इसमें हमें देखना होगा कि हम जानते हैं कि हीट चाहिए हमें, तो हीट होने के लिए वर्क पावर इंटू टाइम का मल्टीप्लाई करेंगे। पावर कितना है हमारे पास 200 इंटू टाइम सुबह के लिए एक एंड शाम के लिए भी कितना एक घंटे, तो टोटल आ जाएगा हमारे पास 400 वाट आवर। लेकिन उसे किलो वाट आवर चाहिए तो हम लिख सकते हैं 0.4 किलो वाट आवर। ये तो था एक दिन के लिए, लेकिन कितने दिन है उसके पास, 10 दिन। तो 10 दिन है तो हम इसमें कितने से मल्टीप्लाई करते हैं, 10 से, तो हमारे पास आएगा 4 kilo watt hour for 10 days. तो इसका मतलब हमारा कुल कितनी यूनिट बनी, 4 यूनिट, लेकिन एक यूनिट का रुपया है 5, सो 4 यूनिट का कितना होगा, एक यूनिट का पैसा है 5 रुपये, सो हमारे पास 4 यूनिट का हो जाएगा 4 into five that is twenty. Answer 25 का answer is A. Next question is 26. A coil in the heater consumes power P on passing current. If it is cut into halves and joined in parallel, it will consume power. Means मान लो हमारे पास एक कॉयल है, उस कॉयल को हमारे पास नेट रेजिस्टेंस था इसका 2, लेकिन उसने क्या किया, इसको कट कर दिया बीच में से। तो बीच में से जब कट कर देंगे तो एक कॉयल तो ऊपर रेजिस्टेंस होगा और दूसरी कॉयल को हमने किसमें पैरेलल में जोड़ेंगे तो ऐसे हो जाएगा। तो जब जोड़ेंगे तो इसका भी आर बाई टू और ये भी हमारा आर बाई टू। तो जब मैं आर इक्विवेलेंट निकालूंगा तो कितना हो जाएगा हमारा कट करने के बाद आर बाई फोर। लेकिन उसने पूछा है पावर, तो हमें मालूम है पावर भी क्या होती है, रेसिप्रोकल होती है। अगर ये आर बाई फोर हो रहा है तो पावर कितनी हो जाएगी, four P. So twenty six का option is B, option is D is the correct. Next question is 27. अगर इस क्वेश्चन में देखें, calculate the current flow through the 10 ohm resistor in the following circuit. हमें पूछा है कि जो मिडिल वाला जो हिस्सा है उसमें कितनी करंट फ्लो होगी, how to be calculate. So in this question जो बी दे रखा है पैरेलल कॉम्बिनेशन में बी हमारा सेम होता है, सो बी इसके लिए, इसके लिए और इसके लिए, तीनों के लिए बी की वैल्यू क्या होगी, सेम होगी, लेकिन करंट हमारी अलग-अलग होती है। सो हम इसमें ध्यान से देखें तो बी बराबर I R, B दिया है हमारे पास 6 वोल्ट, आई हमें निकालना है, किसके अलोंग निकालना है, 10 के अलोंग, तो आई बराबर हो जाएगा six by ten, so answer is zero point six ampere. तो option is B, question number 27 का B answer is the correct.
Next question is <clears throat> 28। थोड़ा सा ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। इम्पोर्टेंट क्यों है आपको अभी पता चलेगा इसमें कि effective resistance between A and B is. हमारे पास दो रेजिस्टेंस हैं, ए और बी के बीच लगे हुए हैं। साथ में अगर आप देखो तो एक हमने वायर भी अलग से कनेक्ट किया है। सो हमसे पूछ रहा है कि नेट आर इक्विवेलेंट कितना होगा। एक बात को ज़रूर ध्यान देखें कि जब हम करंट पास कराएँगे तो करंट पास करा, करंट वहाँ से पास होती है जहाँ उसको कोई डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। रेजिस्टेंस करंट के लिए डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, मीन्स रुकावट का काम करता है कौन, रेजिस्टेंस। सो जब करंट यहाँ पहुँचेगी तो आपको दिखाई देगा एक हमारे पास 6 ओम है, एक हमारा नॉर्मली वायर है। तो करंट जितनी भी आएगी वो पूरी की पूरी किसमें चली जाएगी, वायर में, जिसे हम बोलते हैं शॉर्ट सर्किट। तो बहुत ही ध्यान से यहाँ हमें देखना होगा कि हमारे पास एक करंट हम जब फ्लो कराते हैं तो एक नॉर्मल वायर में करंट पूरी की पूरी फ्लो हो जाती है कंपेयर टू अदर रेजिस्टेंस। हमारा करंट का काम है कि करंट बिना डिस्टर्बेंस हुए सीधा निकल जाए, लेकिन 6 ओम हमारी करंट को रोकता, इसलिए रोकने से अच्छा उसने एक नॉर्मल पाथ को फॉलो किया। तो 28 का answer is A. Question number is 29, joule per coulomb is same as. अगर हम बात करें तो हम जानते हैं बी बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू होता है, डब्ल्यू की यूनिट जूल और क्यू की यूनिट कूलाम, तो जूल पर कूलाम, तो आंसर 29 का is A. Next question is 30, heat produce in a current carrying wire in 5 second 60 joule, the same current in passed through another wire of half the resistance, the heat produced in 5 second will. Question number is 13। तो हम जानते हैं कि H बराबर आई स्क्वायर आर टी, तो हम रख दें, मान लो ये अगर हमारा H बराबर आई स्क्वायर आर टी, तो H दिया है 60 जूल, या हम दूसरे तरीके से कर सकते हैं। देखो हम इसको एच वन मान लें तो इसे लिखेंगे I square R T, T one I one. Similarly H two बराबर I two square R two T two. हम देखते हैं करंट सेम है तो करंट से करंट कट जाएगी हमारी। Passed through another wire of the half resistance, तो हमारे पास पहले हीट दे रखी थी 60 एंड हीट न्यू हमसे पूछी है। आर वन हमें आर वन हमारा आर है, टाइम हमारे पास पाँच है, लेकिन नेक्स्ट are जो कह रहा है वो आर कितना हो जाता है आधा, और टाइम भी कितना दिया पाँच सेकंड, पाँच से पाँच गया, आर से आर गया, तो ये टू ऊपर चला जाएगा। जब ये टू ऊपर चला जाएगा तो इस टू से सिक्सटी कटेगा थर्टी टाइम्स, सो एच की वैल्यू आ जाएगी थर्टी जूल। तो option is A is the correct, thirty का answer is correct. Next question is the value of milli ampere and micro ampere. Milli ampere and micro ampere का डायरेक्ट आंसर है, तो थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक है, ten to power minus three होगा, ये क्या होगा ten to power minus three and ten to power minus six, so option is B is the correct. Next question is thirty two, the potential at a point is twenty volt, the work done to bring a charge of point five coulomb from infinity to this point will be. हमारे पास बी की वैल्यू दी है, क्यू की वैल्यू दी है एंड पूछा क्या है वर्क। तो हम जानते हैं बी बराबर W upon Q, so W बराबर होगा बी इंटू क्यू। बी की वैल्यू है आपके पास ट्वेंटी, क्यू की वैल्यू है जीरो पॉइंट फाइव, पॉइंट से जीरो हट जाएगा तो आ जाएगा आपके पास ten joule. So answer is thirty two का A. Next question is thirty three, the work done in moving in a unit positive charge across two points in an electric circuit is a measure of. Thirty three का answer is A, potential difference. क्यों बी बराबर डब्ल्यू अपॉन क्यू हम जानते हैं, डब्ल्यू मीन्स है work done unit positive charge, so किसको रिप्रेजेंट करेगा पोटेंशियल डिफरेंस को। Next question is thirty four, the device used for measuring potential difference. जो पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर कर सके वो डिवाइस का नाम क्या है voltmeter. Next question is thirty five, a current of one ampere is drawn by a filament of an electric bulb. The number of electrons passing through a cross section of the filament in sixteen second would be रफली। So answer is A, but this question is repeat. मैं पहले सॉल्व करा चुका हूँ, तो ये टेन के बाद जो लिखा है ये टेन की पावर ट्वेंटी होगा, सो मिस्टेक है इस क्वेश्चन में। Next question is thirty six, the free electrons of a metal. Metal के फ्री इलेक्ट्रॉन्स के क्या होते हैं हमारे, ये are free to move anywhere in the metal. ये हमारे मेटल में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ये कहीं भी घूमने के लिए क्या होते हैं, स्वतंत्र होते हैं, फ्री होते हैं। Next question is the resistivity of a certain material is zero point six ohm metre, the material is most likely to be. जिसका रेजिस्टिविटी कम होता है वो नेचर किसका शो करता है, एक सेमी कंडक्टर का यूज करेगा। Next question is thirty eight, Electrical resistivity of a given metallic wire depends upon. Electrical resistivity अगर हम इसकी बात करें, हमारे पास फार्मूला होता है आर बराबर rho into L by A. तो जो रो है that is called electrical resistivity, तो ये हमारी किस पे डिपेंड करेगी, डी ऑप्शन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 39, the path of free electrons in a metal is. तो 39 का answer is A, zigzag path को हमारा फॉलो करती है। Next question is 40, if the resistance of a certain copper wire is 1 ohm, then the resistance of a similar nichrome wire will be about. तो हमसे इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि नाइक्रोम का रेजिस्टेंस कितना होगा। तो हमें इसमें ध्यान देना होगा, थोड़ा सा इस क्वेश्चन को हमें लर्न करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो नाइक्रोम वायर की जो रेजिस्टिविटी होती है वो कॉपर वायर से लगभग 60 टाइम्स होती है। So option is C is the correct. Next question is 41, the current in a wire. जो करंट है वायर में, जब वायर में करंट फ्लो हो रही हो तो वो किस पे डिपेंड करेगी या किस पे डिपेंड नहीं करती। तो हम आंसर 41 का आंसर is D, कि ये ना तो रेजिस्टेंस पे डिपेंड करती है और ना ही पोटेंशियल डिफरेंस पे डिपेंड करती है। तो next question is 42, when there is an electric current passing through a wire the particles moving are. जब किसी वायर में करंट पास होती है तो उसमें कौन से पार्टिकल मूव करते हैं, तो option is A. Next question है 43, unit of electric power may also be expressed as. So फिर से अगेन पी बराबर हम जानते हैं बी आई होता है, बी की यूनिट वोल्ट होती है एंड I की यूनिट एम्पियर होती है। तो हमारा आंसर इज 43 का A. Next question is 44, a positive charge released from rest. जब रेस्ट से हम किसी पॉजिटिव चार्ज को रिलीज्ड करते हैं तो क्या होता है, तो पॉजिटिव चार्ज हमेशा लोअर की तरफ हमारा टूवर्ड्स मतलब शिफ्ट होता है। तो answer is A. Next question is 45, the resistance of a resistor is reduced to half its initial value. In doing so if other parameter of the circuit remain unchanged the heating effect in the resistor will become. तो हमें ध्यान देना होगा एच बराबर होता है I square R T. I और टी दोनों फैक्टर हमारे रिमेन सेम है, तो एच प्रोपोर्शनल टू are, तो H one upon H two equal to R one upon R two. तो इसमें क्या बोलना चाहता है कि रेजिस्टेंस जो आर था हमारा, अब जो हो जाए वो हाफ हो जाए, तो आर से आर कितना आ जाएगा टू, तो आंसर हो जाएगा हमारा फोर्टी फाइव का ए, टू टाइम्स हो जाएगा। Next question is forty six, three equal resistors when combined in series are equivalent to ninety, इसको हम चेंज करके क्या कर दें, ओम कर दें। Their equivalent resistance when combined in parallel will be. अगर हमारे तीन रेजिस्टेंस हैं वो भी सेम हैं तो हमें मालूम है तीन रेजिस्टेंस जब सेम होते हैं तो वो डायरेक्ट जुड़ जाते हैं, तो तीस ओम, तीस ओम और तीस ओम। लेकिन वो कहना कहना चाहता है कि जब मैं इनको पैरेलल में जोड़ दूँ तब क्या आएगा, तो हमारा आएगा टेन ओम। डब्लू को काट दें आप तो कितना आएगा ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन है forty seven, When a 4 volt battery is connected across an unknown resistor, there is a current of 100 milliampere in the circuit. The value of the resistance of the resistor is. Question number 47 में देखेंगे तो B दिया हमको 4 वोल्ट एंड I दिया है 100 मिली एम्पियर। मिली एम्पियर को हम बदल दें तो हमारा आएगा 0.1 एम्पियर। रेजिस्टेंस हम जानते हैं B बराबर I R, तो R बराबर हो जाएगा B upon I। B की वैल्यू फोर है एंड आई की वैल्यू पॉइंट वन है, पॉइंट हटाओ जीरो, तो हमारा आ जाएगा आंसर चालीस ohm, means forty ohm. That is option is B is the correct. Next question is forty eight, an battery is used to, हम बैटरी को क्यों यूज करते हैं, तो ऑप्शन इज पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करने के लिए। Next question is forty nine, Ohm's law relates potential difference with, तो हमारा जो फोर्टी नाइन है वो हमारा Ohm's law V is directly proportional to I, so option is A. Next question is fifty, which of the following is an ohmic resistor. अभी देखे थे कि हमारा ओमिक रेजिस्टेंस जो हमारा ओम्स लॉ को फॉलो करे तो वो कौन सा ऑप्शन होगा, फिफ्टी का ए। सो दोस्तों आज हमने इसमें फिफ्टी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी अपलोड कर देंगे कि आगे के नेक्स्ट क्वेश्चन और डाल दिए जाएं। दोस्तों इस क्वेश्चनों को ज़रूर प्रैक्टिस करें, ये आपके boardexam में बहुत हेल्प करेंगे। सो देखने के लिए धन्यवाद, thank you.